Hi friends, my name is Amit Mehta and welcome to Wealth Chanakya. दोस्तों, आज हम postal life insurance की एक और स्कीम के बारे में चर्चा करेंगे। पिछले वीडियो में हमने postal life insurance की कई सारी स्कीमों के बारे में डिस्कशन की है। इस वीडियो में हम एक और स्कीम के बारे में चर्चा करेंगे जिसको कि लोकल बोलचाल की भाषा में हम मनी बैक प्लान कहते हैं। जो लोग ऐसे प्लान में इन्वेस्ट करना चाहते हैं कि जिसको कुछ साल के बाद अपनी इन्वेस्ट की गई मनी का एक रिटर्न भी मिल जाए, यानी कि वो अपनी मनी बैक भी चाहते हैं, तो उनके लिए ये प्लान अच्छा है। तो इसको कहते हैं एंडो एंटिसिपेटेड एंडोमेंट Assurance और इसको सुमंगल प्लान के नाम से भी जाना जाता है। अब जैसा कि हमने पिछले वीडियो में भी डिस्कस किया था दोस्तों कि PLI कौन ले सकता है, तो जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट के कर्मचारी है, स्टेट गवर्नमेंट के कर्मचारी है, पब्लिक सेक्टर यूनिट है कोई भी, या ऐसी कोई भी कंपनी जो N S E B S E में लिस्टेड है, स्टॉक मार्केट में लिस्टेड है, या फिर जिसमें गवर्नमेंट का टेन परसेंट से ज़्यादा स्टेक रहता है, लोकल बॉडीज है, ऑटोनोमस बॉडी है, ऐसे कोई भी पर्सन जो कि इसमें जॉब करते हैं वो postal life insurance ले सकते हैं। तो दोस्तों ये बेसिकली एक मनी बैक प्लान है और इसमें आप मैक्सिमम 50 लाख रुपए तक की पॉलिसी ले सकते हैं। तो इस पॉलिसी में क्या होता है दोस्तों, टर्म इसके दो होते हैं, 15 साल या 20 साल। आपको जो सूटेबल लगे उस टर्म का आप प्लान ले सकते हैं। अगर आप 15 साल का प्लान लेते हैं तो 15 साल के प्लान के बाद आपको जब आपका प्लान परिपक्व हो जाएगा तब आपको जैसे कि सभी PLI की पॉलिसी में मिलता है आपका सम अश्योर्ड, यानी कि आपने जितने रुपए की पॉलिसी ले है उतने रुपए और आपकी पॉलिसी ने जितना बोनस अर्न किया है वो मिलेगा। लेकिन ये प्लान मनी बैक है तो इसमें कुछ अलग रहेगा। इसमें आपकी जो भी सम अश्योर्ड अमाउंट है, यानी कि आपने जितने रुपए की पॉलिसी ली है उसका, मान लीजिए कि आपने पंद्रह साल की पॉलिसी ली है तो आपको छठे ईयर, नौवें ईयर और बारहवें ईयर में इसका ट्वेंटी, ट्वेंटी और ट्वेंटी यानी कि सिक्सटी परसेंट आपको मिल जाएगा। मतलब कि आपका पॉलिसी स्टार्ट हो जब से होती है वहाँ से छठे ईयर में आपको आपकी पॉलिसी की जो आपने इंश्योर्ड वैल्यू, जैसे कि सपोज पाँच लाख ली है तो उसका ट्वेंटी परसेंट एक लाख हो गया, तो वो आपको छठे ईयर मिल जाएगा। नौवें ईयर आपको दूसरा एक लाख मिल जाएगा, बारहवें ईयर आपको तीसरा एक लाख मिल जाएगा। और आखिर में यानी कि जब पॉलिसी परिपक्व होती है पंद्रहवें साल में, तब आपको बाकी रही साठ परसेंट अमाउंट और पॉलिसी ने जितना बोनस अकड़ किया है वो एक साथ मिलेगा। इसी तरह आप चाहे तो पॉलिसी बीस साल के लिए भी ले सकते हैं और बीस साल में आपका मनी बैक रहेगा आठवें, बारहवें और सोलहवें साल, ट्वेंटी, ट्वेंटी और ट्वेंटी परसेंट। पंद्रह साल में जैसे था वैसा ही रहेगा, लेकिन इसके ईयर आठवां, बारहवां और सोलहवां रहेगा दोस्तों। अब आती है बोनस की बात। तो इस पॉलिसी में कितना बोनस मिलता है, तो जो last as per the PLI website forty eight rupees लास्ट डिक्लेयर किया गया बोनस है और ये ईयर 2021-22 के लिए डिक्लेयर्ड किया गया है दोस्तों। बोनस पर थाउजेंड पे मिलता है, यानी कि आपने थाउजेंड रुपीज़ की पॉलिसी ले रखी है तो आपको फोर्टी एट रुपीज़ बोनस मिलेगा। टेन थाउजेंड की है तो आपको उसमें एक जीरो जोड़ लीजिए, फोर हंड्रेड एटी मिलेगा। एक लाख की है तो फोर थाउजेंड एट हंड्रेड मिलेगा। इसी तरह पाँच लाख, दस या लाख या पचास लाख की पॉलिसी पे आप बोनस गिन सकते हैं। उतना बोनस आपको पर ईयर मिलेगा। ये बोनस ऊपर नीचे होता रहता है और अभी ये डिक्रीजिंग हो रहा है। तो आपकी मैच्योरिटी वैल्यू कितना बोनस लास्ट डिक्लेयर्ड हुआ है उसके ऊपर रहेगा। इस साल का डिक्लेयर हो गया तो उतना बोनस आपको इस साल के लिए मिलेगा। आगे के साल में जो भी डिक्लेयर होगा उतना आपको आगे के साल में आपकी पॉलिसी अर्न करेगी। तो अब और भी हम जान लेते हैं कि इस पॉलिसी में कब एंटर कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप 15 साल की पॉलिसी लेना चाहते हैं तो minimum age criteria 90 year, 19 year और मैक्सिमम 15 साल की पॉलिसी के लिए 45 ईयर है। और अगर आप 20 साल की पॉलिसी लेना चाहते हैं तो मिनिमम एज क्राइटेरिया 19 ईयर और मैक्सिमम एज क्राइटेरिया इसके लिए पंद्रह बीस साल की पॉलिसी के लिए 40 ईयर रहेगा। तो ये कुछ हो गई बातें पॉलिसी के बारे में। जब भी आप ये postal life insurance लेने जाते हैं तो आपको एक मेडिकल इंश्योरेंस भी करवाना पड़ेगा। Medical insurance, sorry medical insurance नहीं, उसको हम, हम मेडिकल करवाना कहते हैं, यानी कि आप मेडिकली फिट है या ये डिक्लेयर करवाना पड़ेगा। इसके लिए आपको एजेंट की हेल्प ले ले तो ये आसानी से आपको हो जाएगा। इसके अलावा आप इसमें premium monthly, quarterly, half yearly या ईयरली का ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं। और आप जब भी प्रीमियम भरें तो उसके ऊपर पहले साल में साढ़े चार परसेंट जी एस टी लगता है और दूसरे साल से ये ढाई परसेंट जी एस टी हो जाता है। इसके अलावा अगर आपकी पॉलिसी पाँच लाख या उससे ज़्यादा की है तो एक छोटी सी अमाउंट आपको वो कैशबैक जैसी भी कुछ मिलती है। तो अगर आप ईयरली प्रीमियम का ऑप्शन चूज़ करते हैं तो इसके अलावा आपको वो कुछ टू परसेंट का एडिशनल बेनिफिट भी देते हैं। तो बेहतर रहेगा कि आप अगर ईयरली प्रीमियम भरे तो आपको कुछ बेनिफिट मिलेगा और जीएसटी उसके सामने नलीफाई भी हो सकता है। तो दोस्तों, मैंने ये अपनी प्रीमियम कुछ दी थी, जैसे कि इसमें बताया जा रहा है कि प्रीमियम का टेबल कैसा है। तो हम देखते हैं कि अगर हम 19 से लेकर 36 ईयर के बीच का कोई पर्सन है, 19 से लेकर 36 के बीच का कोई पर्सन है, यदि वो 15 साल की पॉलिसी लेता है तो पाँच हज़ार रुपये का भी अगर उसका पॉलिसी है तो उसका प्रीमियम थर्टी थ्री रुपीज़ है।
और 37 से 42 ईयर के बीच का कोई पर्सन है और 15 साल की पॉलिसी लेता है पाँच हज़ार रुपये की तो उसका प्रीमियम थर्टी फोर रुपीज़ आएगा। 43 से लेकर 45 ईयर तक का कोई पर्सन है तो उसका प्रीमियम 35 आएगा। इसी तरह अगर 20 साल की पॉलिसी है और 19 से लेकर 33 ईयर के पर्सन का प्रीमियम इसमें ट्वेंटी फाइव रुपीज़, थर्टी फोर से लेकर 39 ईयर तक का पर्सन 20 साल की पॉलिसी लेता है पाँच हज़ार रुपये की तो उसका प्रीमियम 26 आएगा। और 40 ईयर का कोई पर्सन पाँच हज़ार रुपये की पॉलिसी लेता है तो उसका प्रीमियम 27 आएगा। आपको जितनी बड़ी पॉलिसी लेनी है उतने ज़ीरो इसमें डाल दीजिए या उस तरह से मल्टीप्लाई इसको करके आप अपना प्रीमियम गिन सकते हैं। मैंने अपना प्रीमियम गिना कि जैसे कि मेरी एज थर्टी सेवन है और मैं अगर ये पंद्रह साल की पॉलिसी लेता हूँ पाँच लाख रुपए की तो मेरा ईयरली प्रीमियम चालीस हज़ार आठ सौ रुपये के करीब आएगा। और उसके सामने मुझे बोनस या फोर्टी एट रुपीज़ के हिसाब से गिने तो पाँच लाख की पॉलिसी में मुझे चौबीस हज़ार रुपये पर ईयर मेरा बोनस मुझे मिलेगा। तो इस हिसाब से मैं गिनता हूँ तो मेरा पंद्रह साल के बाद बोनस हो जाएगा थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड और मेरे per year forty thousand eight hundred जमा होंगे। मैं जब फोर्टी टू ईयर का हो जाऊंगा तब जब मैं फोर्टी टू ईयर का हो जाऊंगा तब मेरी पॉलिसी को सिक्स ईयर कंप्लीट हो जाएंगे, तो मेरा पहला मनी बैक आएगा, वो होगा एक लाख रुपए। पाँच लाख का ट्वेंटी परसेंट एक लाख रुपए मुझे मिल जाएंगे। तो दोस्तों इस इस तरह से देखा जाए तो मेरे करीब करीब दो लाख चवालीस हज़ार इकट्ठा मैंने भरे हैं, उसके सामने मुझे एक लाख तो वापस मिल जाएंगे। इसी तरह जब मेरी एज 45 ईयर की हो जाएगी तब मुझे दूसरे एक लाख, 48 की हो जाएगी तब तीसरे एक लाख मिल जाएंगे। और मेरी पॉलिसी जब मैं 51 ईयर का हो जाऊंगा तब परिपक्व हो जाएगी। जब मेरी पॉलिसी परिपक्व होगी तब मुझे पाँच लाख साठ हज़ार मिलेंगे। तो इसमें मेरी पॉलिसी में मैंने छः लाख बारह हज़ार भरे हैं। पाँच लाख की पॉलिसी के सामने मैं छः लाख बारह हज़ार रुपये भर रहा हूँ और उसके ऊपर मुझे ये तीन लाख साठ हज़ार रुपये का बोनस मिल रहा है। तो कुल मिलाकर अगर मैं देखूँ तो मुझे आठ लाख साठ हज़ार मिल रहे हैं। उसमें मुझे ये तीन इंस्टॉलमेंट में लाख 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 रुपए के मिलेंगे और आखिरी वाला पाँच लाख साठ हज़ार मिलेगा। तो दोस्तों जो भी लोग चाहते हैं कि उनको एक रेगुलर टाइम पे उनका इन्वेस्टेड अमाउंट भी वापस मिलते रहे तो उनके लिए ये पॉलिसी बेस्ट है। दोस्तों मान लीजिए कि अगर मैंने ये एक लाख रुपए मनी बैक मुझे मिल भी गए फोर्टी टू ईयर और फोर्टी थ्री या फोर्टी फोर ईयर के बाद मेरी डेथ हो जाती है तो भी जो भी मेरे नॉमिनीज है या जो भी जिसके मेरे पैसे मिलेंगे जिसको, वो पूरा का पूरा मेरा इंश्योर्ड वैल्यू यानी कि पाँच लाख प्लस जितना मेरी पॉलिसी ने बोनस अकर किया है वो मिलेगा, उसमें वो मनी बैक वाली अमाउंट गिनी नहीं जाएगी दोस्तों। तो ये भी एक बहुत ही अच्छा बेनिफिट रहता है। दोस्तों आप जब भी ये पॉलिसी खुलवाने जाए तो पोस्ट ऑफिस में इसकी अच्छी तरह से जान लीजिए कि क्या-क्या और प्रोविज़न है और इसको कैसे भरना है, प्रीमियम और क्या-क्या है, ताकि आपको डिफ़िकल्टी कम फेस करनी पड़े। अगर आपको दोस्तों ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक्स कीजिए, शेयर कीजिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय।